हेलो फ्रेंड्स, colourfulthreads में आपका स्वागत है। आज हम बोरी से bag बनाएंगे। ये आटे की बोरी मैंने ली है और कॉटन का कपड़ा लिया है। अंदर अस्तर लगाने के लिए मैंने एक पुराना पिलो कवर लिया है। इस कपड़े का साइज, इसकी लंबाई 18 इंच है और चौड़ाई 15 इंच है। ऐसे दो पीस हमें लेने हैं। बोरी के भी दो पीस कट करेंगे और लाइनिंग के भी दो पीस कट करेंगे। बोरी के ऊपर कपड़े को मैंने रख लिया है। अब चारों साइड से इसकी कटिंग कर लेंगे। बोरी को हमें इस तरह से काटना है कि कपड़े से ये आधा आधा इंच चारों साइड से छोटा होगा, क्योंकि इसके किनारे से रेसे निकलते हैं, तो इसलिए मैंने इसे छोटा काटा है कि ये कपड़े के अंदर रह जाएगा। बोरी के दो पीस मैंने कट कर लिए हैं। सबसे नीचे पिलो कवर वाले कपड़े को मैंने रखा है, उसके ऊपर बोरी का पीस है और सबसे ऊपर मेन फैब्रिक को रखकर चारों साइड से सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए बोरी वाले पीस को मैंने आधा आधा इंच छोटा काटा है। अब चारों साइड से इसकी सिलाई कर लेंगे और इसके साथ लंबाई में इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। तो ये देखिए मैंने इस पे ऊपर सिलाई चला ली है। अब साइड से ढाई इंच पर 2.5 इंच पर हमें एक निशान लगाना है। और इसे सीधा मिला लेंगे। एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे, ढाई इंच की दूरी पर एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। दूसरे साइड से भी इसी तरह से ढाई इंच की दूरी पर हमें लाइन ड्रॉ कर लेना है। 2.5 इंच लेंगे और यहाँ भी हम लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अब इसके ऊपर हमें सिलाई लगानी है। इस तरह से इसे फोल्ड करेंगे और किनारे किनारे सिलाई लगाएंगे। दूसरे साइड से भी जहाँ हमने लाइन ड्रॉ की है उसे फोल्ड कर लेंगे और किनारे किनारे बिल्कुल थोड़ा सा मार्जिन लेते हुए सिलाई लगाना है। मार्जिन बहुत कम लेना है और पूरी लंबाई में सिलाई लगा लेंगे। इससे bag का साइड बन जाएगा। दोनों पीस में हमें इसी तरीके से ढाई इंच पर निशान लगाकर इसके ऊपर सिलाई कर लेनी है। अब दूसरे साइड से भी इसी तरीके से सिलाई करेंगे।
तो ये देखिए bag के साइड बन गए हैं। अब हमें कपड़ा लेना है। इसकी लंबाई साढ़े बारह इंच है, ट्वेल्व पॉइंट फाइव इंच इसकी लंबाई है और इसकी चौड़ाई चार इंच है। इसी के नाप का मैंने एक और कपड़ा लिया है, क्योंकि ये कपड़ा पतला है इसलिए मैंने एक कपड़ा और इसके साथ में रखा है। दोनों किनारों से इसे फोल्ड कर लेंगे। अब इसके ऊपर सिलाई लगा लेनी है। bag की बेल्ट मैं छोटी बना रही हूँ, अगर आप चाहें तो आप इसको ज़्यादा लंबा भी बना सकते हैं। मैंने इसको छोटा ही रखा है क्योंकि हाथ में पकड़ने के लिए ये साइज़ सही रहता है। अगर आप कंधे पे टांगने के लिए बना रहे हैं तो इस, इसको आप ज़्यादा लंबा बना सकते हैं, बीस या बाईस इंच का भी बना सकते हैं। अब जहाँ से हमने साइड बनाई थी वहाँ से तीन इंच पर निशान लगाना है। दूसरी साइड से भी तीन इंच पर निशान लगाएंगे। दूसरे साइड भी हमें हैंडल लगा लेना है। इसके ऊपर सिलाई लगा लेंगे। अब कपड़े की एक स्ट्रिप हमें लेनी है। इसकी चौड़ाई लगभग डेढ़ इंच है और लंबाई इसकी पंद्रह इंच है। पीछे की तरफ इसे रखेंगे और इसके ऊपर हमें सिलाई लगा लेनी है। सिलाई लगाने के बाद दूसरे साइड इसे टर्न करेंगे और डबल फोल्ड करते हुए इसके ऊपर हम सिलाई लगा लेंगे। तो इस तरह से पाइपिंग लग जाएगी। सिलाई करने के बाद bag के हैंडल को हमें ऊपर रखना है। अब इसके ऊपर भी सिलाई लगा लेंगे। इससे हैंडल ऊपर की साइड हो जाएगा। तो अच्छी तरह से चार पांच बार इसके ऊपर सिलाई लगा लेंगे, जिससे हैंडल काफ़ी मजबूती से लग जाएगा। अब ये देखिए दोनों पीस में हैंडल हमने लगा लिया है, पाइपिंग भी लग गई है। अब नीचे से हमें इसका बेस बनाना है। तो जहाँ से हमने साइड की सिलाई की थी लगभग ढाई इंच पर, चौड़ाई में भी हमें ढाई इंच पर निशान लगाना है, एक बॉक्स बनाना है। तो यहाँ से नापेंगे 2.5 इंच और साइड से भी 2.5 इंच, ढाई इंच का एक बॉक्स बनाकर इसे कट कर लेंगे।
दूसरी साइड भी इसी तरीके से हम बॉक्स बना लेंगे और इसकी कटिंग करेंगे। इसी तरह से दूसरा पीस भी हमें कट कर लेना है। अब इस तरह से मिलाते हुए रखेंगे और तीन साइड की हमें सिलाई करनी है, दोनों किनारों की और नीचे बॉटम की भी सिलाई कर लेंगे। सिलाई करते समय एक कपड़े की स्ट्रिप लेकर इसके ऊपर रखेंगे और अब इसके ऊपर हम सिलाई करेंगे। इस तरह से इसमें पाइपिंग लग जाएगी और खुली हुई सिलाई नहीं दिखाई देगी, सिलाई ढक जाएगी। सिलाई करने के बाद स्ट्रिप को हम दूसरे साइड पलट लेंगे, उसके बाद फोल्ड करके इसकी भी सिलाई कर लेंगे। बाकी दोनों साइड भी हमें इसी तरीके से पाइपिंग लगाते हुए सिलाई कर लेनी है। तो इससे हमारी मेहनत काफ़ी बच जाती है। सिलाई करने के बाद पाइपिंग लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती, एक ही साथ हम पाइपिंग और सिलाई दोनों ही कर लेंगे। आप चाहे तो इसे बिना ज़िप के भी बना सकते हैं, लेकिन इसमें मैं ज़िप लगा रही हूँ। अभी दोनों साइड की सिलाई करेंगे, उसके बाद हम इसमें इसका बेस बनाएंगे और उसके बाद इसमें ज़िप लगाएंगे। बेस बनाने के लिए दोनों साइड को हमें मिला लेना है। जो बॉक्स हमने कट किया था उसके दोनों साइड को मिलाएंगे और इसके ऊपर भी कपड़े की एक स्ट्रिप हमें रखनी है और इसको भी हम सिलाई कर लेंगे। ढाई इंच का बॉक्स हमने बनाया था, 2.5 इंच का, तो 5 इंच का इसका बेस बनेगा। अब स्ट्रिप को दूसरे साइड पलटेंगे और फोल्ड करके इसकी सिलाई कर लेंगे। दूसरा कॉर्नर भी हम इसी तरीके से बना लेंगे।
इसे भी इसी तरीके से सिलाई कर लेंगे। तो देखिए हमारा bag बन गया है। इसमें मैं ज़िप लगाऊंगी। आप चाहे तो बिना ज़िप के भी इसको यूज़ कर सकते हैं। इसके अंदर बोरी का यूज़ किया है, इस वजह से ये काफ़ी मजबूत है। आप इसमें काफ़ी सारा सामान ला सकते हैं। साइड बॉटम ये भी देखिए काफ़ी चौड़ा बॉटम है, साइड भी इसकी चौड़ी है। ज़िप लगाने के लिए मैंने बारह इंच की ज़िप ली है। ज़िप को एक साइड से हमें लॉक कर लेना है, पीछे की तरफ से इसे लॉक करेंगे। उसके लिए कपड़े का एक छोटा सा पीस लेंगे, कपड़े को नीचे रखेंगे, उसके ऊपर ज़िप रखेंगे और इसकी सिलाई कर लेंगे। अब कपड़े को दोनों किनारों से फोल्ड करेंगे और इस तरह से दो बार फोल्ड करते हुए अब चारों साइड से इसकी सिलाई कर लेंगे। ज़िप एक साइड से लॉक हो गई है। अब दूसरे साइड से इसमें हमें हाथ से सिलाई करनी है। देखिए ज़िप की जो खुली साइड है उसमें मैं हाथ से सुई धागे से इसको इस तरह से तिरछा मोड़कर सिलाई कर लेना है। अंदर की साइड इसे फोल्ड कर लेना है और इसकी हम सिलाई कर लेंगे। अब जहाँ से हमने साइड की सिलाई की थी वहीं तक, उसी के अंदर तक हमें इस ज़िप को लगाना है। इसे यहाँ तक पहले पिन लगा लेंगे, उसके बाद यहाँ से हम सिलाई करेंगे। जहाँ हमने ढाई इंच पर लाइन ड्रॉ करके कपड़े को फोल्ड करके सिलाई किया था उसके आगे हमें इसे नहीं सिलना है, ज़िप को हमें तक वहीं तक रखना है। तो देखिए एक साइड की सिलाई हो गई है। अब ज़िप को पूरा खोल लेंगे और दूसरे साइड भी हमें इसी तरीके से सिलाई करनी है। यहाँ से लेकर यहाँ तक सिलाई करेंगे। तो देखिए जहाँ से हमने साइड बनाई थी वहीं से हमें इसे सिलना है, बिल्कुल किनारे तक इसकी सिलाई नहीं करनी है। लगभग दस इंच तक इसकी सिलाई करेंगे और ज़िप का दो इंच का भाग खुला रहेगा।
तो बस यहीं तक हमें सिलाई करनी है। अब ये देखिए ज़िप लग गई। तो ये ज़िप हमने दो इंच जो खुला रखा है उससे पूरी चौड़ाई में bag खुल जाता है और इसमें आप काफ़ी सारा सामान रख सकते हैं। और ये bag काफ़ी मजबूत है क्योंकि इसमें हमने बोरी का यूज़ किया है। तो ये था आज का वीडियो। वीडियो आपको कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।